रमज़ान में हम सभी के घर चाट ज़रूर से बनती हो, चाहे वो हो पापड़ी चाट या फिर हो टिक्की चाट या फिर हो रगड़ा चाट। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी रगड़ा चाट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मटर की चाट कह लें, घुगनी कह लें या फिर रगड़ा चाट, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई करें एंड इजी भी बहुत ज़्यादा है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेंगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाहिद एंड welcome to merazaikabynahid। तो मैंने लिया है मटर और मैंने इसे रात भर के लिए भिगो कर छोड़ दिया था। तो ये 200 ग्राम मटर हैं। प्रेशर कुकर ले रही हूँ, उसमें ऐड करूँगी भीगे हुए मटर और इसी के साथ जाएंगे दो आलू, इस तरीके से क्यूब्स में कटे हुए हैं। तो आलू के छोटे पीसेस कर लें और अगर आप चाहें तो साबुत भी डाल सकते हैं, उसको हल्का सा मैश कर सकते हैं उबलने के बाद। इसी के साथ इसमें जाएंगे कुछ मसाले। हल्दी जाएगी वन टीस्पून, नमक स्वाद के अनुसार, सरसों का तेल जाएगा टू टेबल स्पून, अदरक है घिसा हुआ दो इंच का टुकड़ा है, चार हरी मिर्च है और one fourth teaspoon baking soda है, जिससे कि मटर हमारे जल्दी से गल जाएंगे और बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो सभी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम पानी डाल देंगे दो ग्लास जितना। पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लीड लगा देंगे और लीड लगा के इसको हम प्रेशर कुक कर लेंगे फोर विस्टल आने तक। फोर विस्टल में बहुत ही अच्छे से ये गल जाएंगे क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा ऐड किया है। फोर विस्टल आने तक मैंने इसे कुक किया, उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर दिया था। नेचुरली इसके रिलीज़ होने दिया मैंने स्टीम और ये बिल्कुल रेडी है, गल गई है बिल्कुल अच्छे से। और अब हम इसको कुक करेंगे। कढ़ाई में डालेंगे ऑयल, फोर टेबल स्पून जितना हम ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा, धुआं निकलने लगा, फ्लेम को लो करने के बाद इसमें डाल देंगे वन टीस्पून ज़ीरा और दो प्याज चॉप की हुई बारीक। प्याज को हम चलाएंगे, जैसे ही हल्की सी गोल्डन हो जाएगी इसमें हम और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। बहुत ही टेस्टी ये रगड़ा चाट की रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई करें इस रमज़ान। इसी के साथ मैंने दो टमाटर चॉप करके ऐड कर दिए हैं। आप चाहें तो पीस के ऐड कर सकते हैं, बट इसके चंक्स आने मुंह में आते हैं मटर के साथ तो बहुत अच्छे लगते हैं, तो इसको चॉप करके डालें। तो मैंने चॉपर में चॉप कर लिया, आप छुरी से भी इसको काट सकते हैं। इसी के साथ मैंने इसमें डाल दिया है one teaspoon red chilli powder, one teaspoon coriander का पाउडर और वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा है। चाट मसाला ऐड करेंगे हम इसमें वन एंड हाफ टी स्पून जितना। इसी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे रगड़ा चाट में। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम और इसको थोड़ी देर हम कुक होने देंगे। जैसे ही अच्छे से कुक हो जाएगी इसमें हम डाल देंगे वन एंड हाफ टी स्पून जितना टोमेटो केचप। इसमें डालने से बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है, ज़रूर से ट्राई करें टोमेटो केचप डाल के। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे अच्छे से मिक्स हो जाएगा, भुन जाएगा मसाला, इसमें हम डाल देंगे अपने बॉयल किए हुए मटर को। आलू मटर डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। खट खटास के लिए आप इसमें नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं, इमली का पल्प भी ऐड कर सकते हैं। वैसे हमने टमाटर और चाट मसाला तो डाला ही है खट्टा करने के लिए इसको, पर और, और भी ज़्यादा टेस्टी करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ इमली का पल्प। तो आप इसमें नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आ जाएगा।
और इसको हम ढक देंगे, इसमें उबाल आने देंगे। जैसे इसमें अच्छा से उबाल आ जाएगा, थोड़ी सी थिक हो जाएगी। वैसे भी ठंडी होकर ये ऑलरेडी थिक हो जाती है, गाढ़ी हो जाती है। तो इसको बहुत ज़्यादा थिक ना करें, ठंडी होकर वैसे ही जम जाएगी ये। तो बस ये बिल्कुल रेडी है, इसको ऑफ़ कर देंगे फ्लेम को। इसको सर्व करने टाइम हम इसमें ऐड करेंगे हरी चटनी। ये धनिया पुदीना, हरी मिर्च, नींबू का रस और लहसुन की कलियाँ डाल के मैंने हरी चटनी पीस ली थी। गुड़ और इमली की चटनी है ये। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा, मैं इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। मीठी दही डाली है मैंने, चॉप किए हुए प्याज डाले हैं, टमाटर डालूँगी मैं इसमें बारीक चॉप किए। अगर आपको टमाटर नहीं पसंद आप स्किप कर सकते हैं। सेव डालूँगी बारीक वाली, जिससे बहुत ही टेस्टी सा क्रंच आएगा और बहुत ही अच्छी लगेगी चाट खाने में। और ये टेस्टी चाट रेडी, आप भी बनाएं। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।